है Bread Roll. ये बहुत ही इजी रेसिपी है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो हम स्टार्ट करते हैं। Bread Roll बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। या मैंने छोटे साइज़ के आठ दस आलू लिए हैं, आप बड़े साइज़ के पाँच छः ले सकते हैं। वाइट ब्रेड, हरी मिर्च बारीक काट के, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा कटोरी ग्रीन पीस, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं, हरा धनिया, एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून धनिया पाउडर, स्वादानुसार नमक, एक टीस्पून जीरा और फ्राई करने के लिए तेल। तो सबसे पहले हम आलू को मैश करेंगे। आप इसे ग्रेट करके भी ले सकते हैं। आलू हमारे मैश हो गए हैं तो हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो हमने पैन गरम करने के लिए रख दिया है। इसमें हम दो टेबलस्पून तेल लेंगे और तेल गरम होने के बाद हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हमें इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालना है। इसे दो तीन सेकंड के लिए हम फ्राई करते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे, इसे भी फ्राई करेंगे। अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हम इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें मटर ऐड करेंगे और इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद इसमें हम मैश किए हुए आलू डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें हम स्वादानुसार नमक डालते हैं और ये भी इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। मसाला हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसे दो तीन मिनट के लिए इसे एक भाप आने तक ऐसे ही रख देते हैं।
दो तीन मिनट के बाद ये स्टफिंग हमारा तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद करते हैं और इसमें हरा धनिया डाल के इसे फिर से एक बार मिक्स करके इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम क्या करेंगे, ये जो ब्रेड साइज लिए हैं इसके हम एजेस को कट करेंगे। इस हमने कट कर लिया है। इस प्रकार से सारे ब्रेड के एजेस को हम कट करेंगे। कट करके हमारे ब्रेड तैयार है। अब हम क्या करेंगे, स्टफिंग भी हमारा ठंडा हो चुका है। एक ब्रेड की स्लाइस को लेके हम पानी में डुबो के इसका सारा पानी हम दोनों हाथ के बीच में दबा के इसका सारा पानी हमें निकालना है। इस प्रकार से ज़्यादा देर तक पानी में ब्रेड नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें स्टफिंग डाल के इसे अच्छी तरह से बंद करेंगे और इसे हम रोल का आकार देंगे। इस तरह से बंद करना है हमें अच्छी तरह से। इस प्रकार से रोल एक हमारा तैयार है। इसी प्रकार से सारे रोल हम बना के तैयार करते हैं। आप देख सकते हैं ये रोल हमारे तैयार है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो हमने तेल गरम करने के लिए पहले ही रख दिया है। तेल गरम होने के बाद हम इसमें एक एक करके सारे रोल इसमें छोड़ देंगे। इसे हमें मीडियम आंच पर फ्राई करना है। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम इसे पलट देंगे। गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है। बीच बीच में हमें इसे पलटते रहना है। इस प्रकार से इसे अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसे किचन टॉवल पे निकाल लेते हैं। इतने अच्छे bread Roll हमारे तैयार हैं। इस प्रकार से सारे bread Roll हमारे खाने के लिए एकदम तैयार है। आपने देख लिया कि ये Bread Roll बनाना कितना आसान है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर बना के देखिए, खाइए और अपने फैमिली को भी खिलाइए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के एंड में मेरे चैनल का लोगो आएगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। Thank you.